मेरा हो मन स्वदेशी मेरा हो तन स्वदेशी मर जाओ तो भी मेरा हो वे कफन स्वदेशी लग सहमी हो गई है कि मास खाने से ताकत आती है बिल्कुल नहीं आती हमारे देश का एक पहलवान है उसका नाम है शुशिल कुमार अभी थोड़े दिन कुष्टी में उसने दुनिया के सबसे ताकतवर पहलवान को पटक दिया और जिस पहलवान को पटका वो मास खाता है और ये सुशिल कुमार संपूर्ण शाका आरी है ये सुशिल कुमार का भी इंटरव्यू आया तीवी पे मैंने देखा उसको पूछा गया कि तुम गए थे कुष्टी लड़ने रूस में बहां तो ठंड बहुत पड़ती है तो खाना क्या खाया उसने का मेरी अम्मा से बनवा के ले गया था शाकारी खाना वो ही खाया दूद पिया और शाकारी खाना खाया और दुनिया के सबसे मजबूत पहलवान को पटक दिया और अब सुशील कुमार विश्यू चैंपियन है पूरी दुनिया में कुष्टी के पहलवान है और ऐसे बहुत बड़ बड़े पहलवान हुए है जो एकदम शुद्ध शाकारी पूरी तो आप ये गलत फ़हमी निकाल दूगे मास खाने से ताकत आती है अगर मास में ताकत होती तो रूस का पहलवान जीतना चाहिए क्योंकि वो मास खाता है सुशील कुमार हारना चाहिए क्योंकि वो तो चाह काहरी है लेकिन शुशिल कुमार जीता और मास खाने वाला पहलवान हारा मास में कोई ताकत नहीं है बलकि मास शरीर की ताकत को खतम करता है मत खाना ये मास छोड़ देना भगवान ने ये शरीम बनाया है दाल, चावल, रोटी, सबजी, सलाग, फल, आदी-आदी खाने के लिए और मास खाने की हमें क्या ज़रूरत है जब हमारे पास खाने पीने के लिए इतना कुछ है दुनिया के ऐसे कई देश है जहां दाल पैदा नहीं होती जहां सबजियां पैदा नहीं होती जहां अन पैदा नहीं होता वहां के लोग मास खाएं तो समझ में आता है भारत में तो सब तरह का अन पैदा होता है सब तरह की डाल पैदा होती है सब तरह की सबजियां है और सब तरह का हमारे पास हर चीज भगवान में दे रखी है मास खाने की जरूरत नहीं और कई गाउं के लोगों को ये भी गलत फह्मी हो गई है अंडा खाने से ताकत आती है अंडे से ज़्यादा ताकत चने में जो लोग रोज अंडा खाते हैं न वो छोड़ दें कुछ फाइदा नहीं है उसमें बलकि अंडा और ज़्यादा बीमार करता है क्योंकि अंडा जिस मुर्गी से आया अगर वो मुर्गी में थोड़ी भी तकलीफ है तो आपको तो बड़ी तकलीफ होने वाले तो आप बोलेंगे फिर क्या खाएं चना खाओ, मूंपली खाओ, गुड़ खाओ, मूं की दाल खाओ, उड़क की दाल खाओ, चने की दाल खाओ, लौकी की सबजी खाओ, ये सब ताकत देने वाली चीज़ है केला खाओ केले में जितनी ताकत है किसी मेंने दुनिया के बड़े-बड़े खिलाडियों को मैंने देखा वो केला खाके मजबूती से खेली दे मैंने अपनी जिन्रगी में कुछ टैनिस खिलाडियों को देखा एक बॉरिस बेकर को मैंने देखा जो इतनी तेज बॉल मारता है कि राजधानी से भी ज़्यादा स्पीट से बॉल जाती है जब वो सर्विस करता बोरिस बेकर और मैंने देखा वो हर समय केला खाता रहता है अपने थेले में से निकाले के लॉन टैनिस का जितनी देर मैच चलता है और मैच में थोड़ी देर के लिए ब्रेक होता है बोरिस बेकर केला खाता है वो केले में ताकत है अंडे में नहीं है तो अंडा छोड़के केला खाओ, मुंफली खाओ, गुड़ खाओ, चना खाओ अपने देश में बहुत कुछ भगवान ने दे रखा है तो आप शुद्ध खाना खाओ ये मास खाना बंद करके शाकाहरी अच्छा खाना खाते रहो खाने का तरीका मैंने बताया कि खाने के गटे बाद पानी पीना पानी गूट गूट पीना और एक नियम है कि सबेरे सोकर उठो तो सबसे पहले पानी पीओ जैसे ही आपकी आँख खुले और नीद खतम हुई तुरंद पानी पीलो सुबह पानी पीओ उठते तो फाइदा सबसे बड़ा ये होता है कि पानी पीओ उठते ही फिर उसके बाद आप टॉयलेट जाओगे तो पेट आपका एकदम साफ होगा हमारे बाहर के देशों के खिलाडियों के बारे में से बोरिस वेकर नामका एक टेनिस प्लेयर वो बहुत सारे यूरोप के और अमेरिकन कमपणियों के विज्ञापन करता रहा हैल्थ टॉनिक के एक बार बोरिस वेकर को पूछा गया कि आपकी जो सर्विस करते हो । टेनिस में आप जानते हैं बॉल को रैक्वेट से मारना है तो बहुत तेज स्पीड से जाती है तो उसकी स्पीड कित् including है तो उसने का 135 Kilometer घंटे की स्पीड है माने भारत में राजदानी जिस گती से जाती है उस गती से बॉरिस बेकर बॉल मारता है टैनिस के रैकट से तो पूछा गया कि ये ताकत कहां से आई है तो उसने का केले में से आई है बॉरिस बेकर ने ऐसा जवाब दिया कि केले में से आई है तो जो पूछने वाला पत्रकार था उसने का क्या बोला है उसने का केले में से आई है मैं बच्पन से केला खाता हूं और बोरिस बेकर ने बताया कि जब भी टैनिस का मैच में खेलने के लिए जाता हूं तो धेर सारे केले भरके मेरे बैग में रखके लेके जाता हूं मैच जब चलता है टैनिस का तो आप जानते हैं कोट चेंज होता है हमेशा एक बार इ लिग्यापन जो करते हो आप हेल्थ टॉनिक्स का, उसने का वो तो पैसे के लिए करता हूँ, खाने के लिए थोड़ी करता हूँ. खाता तो केला उपने. केला. खाके ताकत लाया हूँ, तो आपके पास आने वाले मरीज को ये कहानिया सुनाईए, बॉरिस बेकर की कहानी सुनाईए, ये सब क्रिकेट खिलाडियों के बारे में बताईए कि ये अपनी जिन्दगी में साधरन चीज़ें खाकर असाधरन बने हैं. मैं आपसे कहां से शुरू करें इसको, तो एक सरल संकेत करना चाहता हूँ. हमारे भारत के देश में जो फालतू गेर जरूरी दवाएं बिक रही हैं, उनमें बहुत बड़ी मात्रा है हेल्थ टॉनिकों की. उनके कुछ ब्रेंड नेम है, जैसे बूस्ट है, हॉरलिक्स है, प्रोटीनेक्स है, बॉर्न बिटा है, मॉल्टोवा है, फूड सप्लिमेंट्स के रूप में आप उनकी अलग-अलग ब्रेंड नेम जानते हैं. यहीं से शुरू आत करिए, क्योंकि इनमें से किसी की भी गरज और जरूरत हमारे देश के नागरिकों को नहीं है. आप रुपई के लोगा है, चार सो रुपई के लोगा है, अब चार सो रुपई के लोगा, साड़े तीन सो रुपई के लोगा किसी को हेल्थ टॉनिक या फूड सप्लिमेंट आप खिलवा रहे हैं, या लिख रहे हैं, उससे अच्छा यह है कि उसको कह दीजे, मुंगफली खा चनागुड मुंगफली तीनों मिलाके खालो यह आसानी से उपलब्द है बड़ी कीमत नहीं है इनकी बहुत सस्ती कीमत में यह सब चीज़ है और अगर किसी की हैसियत है कि वह 400 रुपई किलो का हेल्थ ट्रॉनिक खा सकता है तो उसको कह दो 400 रुपई किलो का बादाम ही खाल काजू खालो काजू नहीं है तो बादाम मुनक्का खिश्मिश मखाने जो भी आपको समझ में आता है आसानी से उपलब्द है वो खिला दो और आवला करस ले लो एलो विरा करस ले लो गिलोए का काड़ा बना के पीलो गिलोए का सत ले लो यह सब खून की कमी को खतम करने खाले गाजर ले लो अमरूद में जतना आइरण है आप जानते हूं उतना सेब में भी नहीं केला है अमूद है भारत में तो ऐसी व्यवस्ता है कि जो फल जितना सस्ता उतना ही ज़्यादा भरपूर विटैमिन से और उतना ही ज़्यादा वो पोशक तत्तों से भरपूर हा केला सस्ता है, अम्रूत सस्ता है, आवला सस्ता है, ये सब हैं, तो आप मरीज को बस थोड़ी सी दिशा बदल दो उसकी, क्योंकि उसके दिमाद में भूत सबार है, कि बूस्ट से ही उसके बेटे को ताकत आने वाली है, वो रोज विग्यापन देखता है टीवी पर, सचिन त लेह ख़ाये टीवी पर, क्योंकि क्रकट मेच चल रहा है, तो ये विग्यापन सबसे ज़्याद आ रहा है, तो उसके दिमाग में बैठा हुआ है, कि बेटे को तैंदूल कर ही बनाना है, तो बूस्ट कहा के ही संबव है, और मजे की बात यह है, कि न तैंदूल कर ने कभी बुस्ट खाया ना सहवाग ने कभी बुस्ट खाया ना दोनी ने खाया ना किसी दूसरे क्रिकट खिलाडी ने ये सब जो पैदा हुए वो किसान परिवार में हुए और गरीब थे और ये साधरन चीजें खाके ही